सरकार महिलाओं की सुरक्षा के प्रति दिखती भी संवेदनशील है और इनकी सुरक्षा के लाख दावे भी करती है, लेकिन प्रदेश में बलात्कार की घटना आए दिन जिस तरह से सामने आती रहती है, उससे इनके सारे दावे खोखले साबित हो रहे हैं। गोंडा जिले में बलात्कार की एक ऐसी घटना सामने आई है जहां एक दिव्यांग ने मासूम के साथ दुष्कर्म की ऐसी घिनौनी वारदात को अंजाम दिया है, जिसको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। दरअसल आरोपी लक्ष्मण पेशे से भीख मांगने का काम करता है। इसी भीख मांगने के दौरान गोंडा रेलवे स्टेशन पर एक रिक्शा चालक से प्लेटफॉर्म पर इसकी मुलाकात हो गई और इस हैवान लक्ष्मण ने खुद को असहाय व निराश्रित जैसे तमाम तकलीफों से घिरा बताकर घर में रहने के लिए शरण की मांग की, जिस पर मासूम बच्ची का पिता रिक्शा चालक तैयार भी हो गया और विकलांग को अपने घर ले गया। घर पर पहुंचे हैवान की नजर नाबालिग पर पड़ी और अपनी हवस को शांत करने के कयास में लग गया। रात तीन बजे जब सभी लोग गहरी नींद में सो रहे थे, तभी दरिंदे ने इस सात वर्षीय मासूम के साथ बलात्कार की घिनौनी घटना को अंजाम देने लगा। लेकिन दर्द से कराह रही मासूम की चीख पुकार से मासूम के मां-बाप उठकर बच्ची को तलाशने लगे। ढूंढने पर पता चला दिव्यांग लक्ष्मण बच्ची के साथ दुष्कर्म कर रहा था, जिसके बाद परिजनों ने बच्ची को बलात्कारी के चंगुल से आजाद कराया। लेकिन रात के अंधेरे का फायदा उठाकर आरोपी दरिंदा छुपकर फरार होने में कामयाब तो हो गया, लेकिन पीड़ित मासूम के परिजनों ने जब इस घटना की शिकायत पुलिस को दी तो पुलिस ने घटना को गंभीरता से लेते हुए आरोपी अभियुक्त पर धारा तीन सौ छिहत्तर व पॉक्सो एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया और आरोपी को भी संवेदनशीलता दिखाते हुए तत्काल गिरफ्तार कर लिया।
हमरे साथे गलत काम करे मुँह दाब के मारत हैं और डांट रहे थे कि चिल्लाओ ना ना तो मार डारब।
क्या कह रहे थे?
तब पापा आपा आए हैं तब कपड़ा उपड़ा पहनाए नहीं।
फिर?
फिर सौ नंबर आए पकड़ लेके आए हैं यहाँ।
ये जयनारायण चौराहे के पास लक्ष्मण जो मूल रूप से वीरपुर भागलपुर बिहार का निवासी है, ये भी एक पैर से विकलांग भी है, भीख मांगता है। इसने सात वर्षीय बालिका के साथ बलात्कार किया है और इसको गिरफ्तार कर लिया गया है और बच्ची को मेडिकल परीक्षण के लिए रवाना किया गया है और मुलजिम को जेल रवाना किया जा रहा है। इसके खिलाफ तीन सौ छिहत्तर आईपीसी और पोक्सो एक्ट का अभियोग पंजीकृत करके विवेचना हो रही है।
गोंडा से राजेंद्र शर्मा की रिपोर्ट। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए नेशन वन के साथ। नमस्कार।